तीन साल पहले लर्न टू ट्रेड सीरीज के दौरान मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था Trading View SOFTWARE, जो कि मैं भी use करता हूँ पर्सनली, उसके बारे में। और, अ, कई लोगों का फीडबैक आया कि सर Trading View आपने तीन साल पहले सिखाया था, अभी लेटेस्ट Trading View में क्या, इनफैक्ट काफ़ी कुछ उन लोगों ने ऐड किया है जो कि ज़रूरी है कि हम उसको सीखें, और मैंने अपने मॉडल को भी इवॉल्व किया है और बेटर किया है। तो मैं चाहता था कि Trading View के अंदर में क्या-क्या जो मैं use करता हूँ, ऐसा तो बहुत कुछ होगा इसके अंदर में, बट जो मैं use करता हूँ, जो आपको पता होना चाहिए और लेटेस्ट, अ, अपडेट को दिमाग में रखते हुए जो मैं, मैं use कर रहा हूँ, वो सब आपको आज सिखाऊंगा। तो अगर आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं, लर्न टू ट्रेड सीरीज सीखे हुए हैं और वापस से Trading View रिवाइज करना चाह रहे हैं, या अगर आप पहली बार मुझसे जुड़े हैं और Trading View SOFTWARE के साथ भी जुड़ना चाहते हैं, तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा। बाय द वे, मैं हूं StockEdge का को फाउंडर, पर मैं Trading View की बात कर रहा हूं। देखिए, StockEdge एक डेटा एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म है। उसका काम है कि डेटा को, इंफॉर्मेशन को सही तरीके से सजा के आपको प्रेजेंट करना और उसमें से कटिंग एज एनालिटिक्स को प्रोड्यूस करना, ठीक है। और Trading View जो है वो charting software है, मतलब technical analysis अगर आप फॉलो करना चाहते हैं, जो कि आपको करना चाहिए, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, टेक्निकल चार्ट्स को देखना चाहिए, तो उसमें Trading View बहुत अच्छा है। ऑल्दो StockEdge में भी एज चार्ट है जो टेक्निकल किया जा सकता है, बट मैं मानता हूं कि वो क्विक रिसर्च के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपको डिटेल में टेक्निकल स्टडी करना है तो Trading View आज के डेट में दुनिया का नंबर वन SOFTWARE है। तो जो टॉप है ना, जैसे Trading View दुनिया का नंबर वन, StockEdge इंडिया का नंबर वन, जो टॉप है ना वो तो आपको जानना ही चाहिए। तो StockEdge के बारे में तो मैं रेगुलर बताता हूँ, बट आज Trading View पे चर्चा करते हैं कि क्यों आपको Trading View as a software को प्रोबेबली सब्सक्राइब करना चाहिए। और बाय द वे, अभी Trading View ना ऑफर भी काफ़ी चला रखा है, तो मैं आपको लिंक दे दूंगा ताकि अगर आपको सस्ते में सब्सक्राइब करना हो तो आप कर लीजिएगा। तो चलिए SOFTWARE की बात करते हैं। मैं यहाँ फोकस यहाँ, तो जब मैं Trading View डॉट कॉम में जाता हूँ तो मुझे कुछ इस तरह का व्यू मिलता है जिसके अंदर में, अ, एक, एक होम पेज आप मान लीजिए इन्होंने क्रिएट कर रखा है, और उस होम पेज के अंदर में क्योंकि हम इंडिया से हैं तो उन्होंने निफ्टी, सेंसेक्स और ये सारा डेटा को सामने कर रखा है। Trading View एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो SOFTWARE है, साथ-साथ में इन्होंने कम्युनिटी बिल्डिंग भी इसमें कोशिश किया करने की, साथ-साथ में ब्रोकिंग इंटीग्रेशन भी किया, बहुत कुछ किया इन लोगों ने। They have done really wonderful. But मैं जो use करता हूँ मैं उस पर फोकस करना चाहता हूँ। पूरा एग्जॉस्टिव ट्रेनिंग मैं डेमो नहीं दे रहा हूँ, मैं जो use कर रहा हूँ मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो मैं चार्टिंग के लिए स्क्रीनिंग, अ, Trading View को use करता हूँ। अ, इसमें स्क्रीनर भी है, हीट मैप भी है, कैलेंडर भी है, इसमें ऑप्शंस की कुछ नए इन लोगों ने कोशिश किया ऑप्शन स्ट्रैटेजी बनाने का, बट मैं बाकी सब use नहीं करता हूँ। स्क्रीनर के लिए मुझे लगता है StockEdge सबसे सही है, सबसे सिंपल और सबसे इंपैक्टफुल है, तो मैं वो use नहीं करता हूँ। तो चार्टिंग जो मैं use करता हूँ, अगर मैं इसके अंदर में जाऊँ तो अभी आपको मेरा एक टेम्पलेट दिख जाएगा, बट आप उसे देख के घबराइएगा मत, because idea is not to make you get very disturb. Idea is कि मैं आपको पूरा नए सिरे से दिखाऊं तो एक टेस्ट इसमें लॉन्च करते हैं और जब चार्टिंग की बात करते हैं तो एक चार्ट आपके सामने नजर आ जाएगा। उस चार्ट के अंदर में लाइन चार्ट आपको नजर आ रहा है, ठीक है। Trading View का स्ट्रक्चर देखिए कुछ ऐसा है कि लेफ्ट साइड के अंदर में ये जितने भी हम टूल्स यूज करना चाहते हैं वो सारे टूल्स यहाँ पे इन्होंने होस्ट कर रखी हैं और राइट साइड के अंदर में अलग अलग वैल्यू एडेड टैब्स है जिनको आप use कर सकते हैं। इनफैक्ट जस्ट एक क्विक, अगर मैं आपको StockEdge भी दिखाऊँ ना तो हमने कुछ ऐसा ही StockEdge के अंदर भी कर रखा। ऑल्दो आज का वीडियो StockEdge के बारे में नहीं है, बट जैसे एक जन डिस्कशन वाली बात है कि लेफ्ट साइड के अंदर में यहाँ पर हमने अलग अलग शॉर्टकट्स दे रखे हैं और राइट साइड के अंदर में ये वैल्यू एडिशन है जो हमने StockEdge में भी दे रखा है। तो बहुत ज़बरदस्त मतलब मज़ा आ रहा है StockEdge को use करके, StockEdge को use करवा के बहुत मज़ा आ रहा है। और Trading View को तो मैं हमेशा बोलता हूँ use करना चाहिए, ठीक है। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं use करता हूँ, सबसे पहले मैं अपना टेम्पलेट बनाता हूँ, because template से कभी भी किसी भी स्टॉक को मुझे उस टेम्पलेट, उस फ्रेमवर्क में एनालाइज करना हो तो मेरे लिए ईजी हो जाता है। तो जैसे ये एक टेम्पलेट है जिसमें प्राइस है और यहाँ पर वॉल्यूम है, ठीक है, आपको नजर आ रहा है। ऊपर में देखिए यहाँ पर स्टॉक का प्राइस है, यहाँ पर ड्यूरेशन है कि आप वीकली चार्ट देखना चाहते हैं, आप मंथली चार्ट देखना चाहते हैं, ईयरली चार्ट देखना चाहते हैं। ये अलग-अलग तरीके के इनके चार्ट है, जैसे लाइन एक है, कैंडल एक है, हॉलो कैंडल है, वॉल्यूम कैंडल है, इतने सारे उन्होंने टाइप ऑफ चार्ट्स भी दे दिया। कोई हैकनैशी फॉलो करता है, कोई रेनको फॉलो करता है, कोई कैगी फॉलो करता है, पॉइंट एंड फिगर, सबने अलग-अलग स्टडीज़ हैं और सबके हिसाब से यहाँ पर अवेलेबल है। जिसको जो स्टडी use करना हो, मैं line chart use करता हूँ, तो it is sufficient for me. उसके बाद है indicators. indicators में फेवरेट इंडिकेटर, मतलब कोई भी इंडिकेटर है मैं उसको सिलेक्ट कर सकता हूँ, अपना फेवरेट बना सकता हूँ। पर्सनल इंडिकेटर, अगर मैंने कुछ इंडिकेटर क्रिएट किया मेरे आईडी से, जो कि Trading View का एक लैंग्वेज है, Pinescript लैंग्वेज, उसमें आप एक्चुअली में आप जो करना चाह रहे हैं ना वो आप कोड कर सकते हैं। इनफैक्ट मैंने एक फेस टू फेस रिकॉर्ड किया था कुछ दिन पहले, उन्होंने मुझे सिखाया था कि कैसे आप सिंपल चैट जीपीटी या Copilot से आप सिंपल स्ट्रैटेजी भी कोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर एक मैं Copilot के अंदर में चलता हूँ जो कि विंडोज़ के साथ इंटीग्रेटेड है, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको बोलता हूँ कि please create a strategy in Pine script language that will give me buying alert when uh, moving average, when simple moving average 50 is trading above simple moving average 200, ठीक है। Then also give me exit signal when simple moving average 50 trades below 200 simple moving average, ठीक है। इसको एंटर कर दें। अब देखिए ये Pinescript का पूरा एक कोड हमको लिख के दे देगा, जो कि हम Trading View के अंदर में इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। देख रहे हैं आप, देखिए कोडिंग करना कितना इजी हो गया आजकल, दिमाग लगाने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। बट हाँ, अगर आप कोडिंग का सिंटेक्स थोड़ा समझ लेना तो लाइफ ईजी हो जाता है। यहाँ देख रहे हैं आप, ये मोटा मोटी क्रिएट हो गया। अब आप इसको कॉपी करके यहाँ पर एक अपना नया स्क्रिप्ट क्रिएट करके डाल सकते हैं। नया स्क्रिप्ट कैसे क्रिएट करते हैं, यहाँ पर आप पाइन एडिटर में जाएंगे और यहाँ पर आप एक नया स्ट्रैटेजी बनाएंगे। तो इसको मैं, इसको मैं यहाँ पर कंट्रोल भी कर देता हूँ और ये हो गया डन। तो ये इसको पब्लिश कर देते हैं स्ट्रैटेजी को, ऐड टू चार्ट। तो देखें ये स्ट्रैटेजी बनी क्या, तो ये हो गया। देखिए देखिए ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, वाह व्हाट ब्रिलियंट। तो ये हो गया मूविंग एवरेज क्रॉसओवर जब हो तो बाई करना, और अगर वो क्रॉसओवर टर्मिनेट हो जाए तो ये सिंपल सी बात मैंने आपको करी है, इसको एक बार हटा देते हैं। तो Trading View में आप Pinescript से ये इस तरह का कोडिंग कर सकते हैं। तो इंडिकेटर की बात कर रहा था, तो पर्सनल इंडिकेटर यहाँ पर आ गया। अब उसके बाद है टेक्निकल, technical library इनके काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव है, उसमें indicators है, स्ट्रैटेजीज हैं, प्रोफाइल्स हैं और पैटर्न्स हैं, जो कि चार्ट पैटर्न्स वगैरह जो होते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग उन्होंने काम किया। ऑल्दो चार्ट पैटर्न में मैं हमेशा बोलता हूँ StockEdge का चार्ट पैटर्न थोड़ा बेटर है, बट बाकी लाइब्रेरी पॉइंट ऑफ व्यू से I think they have really done well. Financials, बहुत लोगों को ये नहीं पता है, Trading View में फाइनेंशियल डेटा भी अवेलेबल है। अगेन क्वालिटी में थोड़ा मुझे कई बार किंतु परंतु लगता है, बट StockEdge मुझे इस मामले में अच्छा लगता है। बट जब आपको चार्ट बनाना है ना और उसमें फंडामेंटल टेक्निकल सबको इंटीग्रेट करके कुछ बनाना है, तो इसकी रिक्वायरमेंट आ जाती है। और उसके बाद है कम्युनिटी। कम्युनिटी में क्या है कि बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अलग-अलग तरीके के indicators बना रखे हैं और लोग पोस्ट कर देते हैं इंडिकेटर भी, जिसको use करना है use कर लो। तो जैसे एडिटर्स का पिक में ये सारे अच्छे indicators कम्युनिटी में बना रखा है। यहाँ पर टॉप के अंदर में जैसे लेजी बेयर है, स्क्वीज मोमेंटम इंडिकेटर, आप इसके अंदर में जाएंगे तो इसके बारे में भी समझ जाएंगे और इसका सोर्स कोड भी आपको मिल जाएगा। M A C D, Williams indicator, super trend, कई लोग कई तरह का कंट्रीब्यूशन कर रखे हैं ये पूरे इकोसिस्टम में उन लोगों के लिए जो आगे बढ़ना चाहते हैं। मैं आपको कुछ कुछ दिखाऊंगा कि आप कैसे इसको सजा सकते हैं और, और बेटर तरीके से इवेल्युएट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने देख लिया। अब उसके बाद है आपके पास इंडिकेटर के बाद है जो प्री फॉर्मेटेड ऑलरेडी जो टेम्पलेट है वो भी यहाँ पर मेंशन्ड है। alerts कि अगर आप कुछ अलर्ट डालना चाहते हैं इस स्टॉक के अंदर में तो आप इस तरह से भी अलर्ट में जा सकते हैं, या जब आप राइट क्लिक करें तो यहाँ पर भी आप अलर्ट ओपन कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि जब भी ये प्राइस हो तो मेरे को बता देना। आप ये भी बोल सकते हैं कि जब वॉल्यूम इतना से क्रॉस करे तो मेरे को बता देना। तो इस स्क्रीन पे जितने भी एलिमेंट्स हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं उस पर आप अलर्ट सेट कर सकते हैं। ब्यूटीफुल फीचर है। और अलर्ट आप ईमेल कर सकते हैं, अलर्ट आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन के रूप में आ जाएगा। I think they have one of the best alert system I have come across in recent times. Okay, उसके बाद अगर आपने कोई टेम्पलेट बना लिया है तो ये टेम्पलेट आप सेव कर सकते हैं। तो इसको यहाँ सेव करेंगे तो ये टेम्पलेट सेव हो जाएगा। अब इसमें आगे बढ़ते हैं तो ये सेव कर लिया हमने। अब उसके बाद में है कि मेरे को सपोज दो इंटरवल के अंदर में चार्ट देखना है, एक फादर और सन या मदर और डॉटर इंटरवल में, तो मैं दो करूंगा। मुझे तीन देखना है तो तीन, मुझे पांच देखना है तो पांच, ऐसे करके कई टेम्पलेट इन्होंने दिए हुए हैं। अब आपके ऊपर है कि आप कितना एक बार में देखना चाहते हैं। देखिए लैपटॉप पे तो हमको दो ही दिखेगा बेटर है, बट सपोज बड़ा टीवी में हम देख रहे हैं तो ऑब्वियसली हम एक साथ में छः सात देख सकते हैं। जितना आप ऊपर जाएंगे उतना आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा ऊपर वाले प्लान्स। तो एक बार दो पे फोकस करते हैं। अब दो में ये हो गया वीकली और यहाँ पर आ गया डेली। क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर जब मैंने दो किया था तो मैंने इसको सिंबल वाइज इसको सिंक कर दिया, मैंने क्रॉस हेयर सिंक कर दिया और मैंने डेट रेंज को सिंक कर दिया। तो यहाँ पर वीकली और यहाँ पर डेली फिक्स हो गया। अब मैं कोई भी स्टॉक अगर इसमें लेके आता हूँ, जैसे मैं इसमें सीडीएसएल अगर लेके आता हूँ तो आप देखिए उसमें डेली और वीकली रहेगा। कोई भी और दूसरा स्टॉक पकड़ते हैं जो इंटरेस्टिंग हो सकता है, जैसे for example Nippon, NAM India, NAM India अगर अपने पकड़े, नैम इंडिया अंडरस्कोर इंडिया, तो ये वीकली हो गया, ये डेली हो गया। तो बेसिकली ये फादर और ये सन, तो फादर को देख के मैं व्यू बना रहा हूँ और सन को देख के मैं ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ। तो ये अभी तक तो समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब मुझे ये तो मेरा टेम्पलेट बन गया। अब मुझे स्टॉक्स का लिस्ट बनाना है कि कौन कौन से स्टॉक्स हैं जिनको मुझे ट्रैक करना है। अब देखिए मैंने बहुत सारे लिस्ट बना रखे हैं यहाँ पर, जैसे मैंने वीडियो जो रिकॉर्ड किया था इन्वेस्टमेंट थीम्स वाला, तो देखिए अलग अलग कैटेगरी के मैंने यहाँ पर सेक्शंस बना के इस वॉच लिस्ट को कंप्लीट कर रखा है। कैसे बनाते हैं ये, चलिए एक नया कोई भी वॉच लिस्ट बनाते हैं, तो क्रिएट न्यू, ओके, तो इसको भी टेस्ट बोल देते हैं अपने, ठीक है। तो ये नया क्रिएट हो गया, ठीक है। अब इसके अंदर में मैं कुछ स्टॉक्स ऐड करना चाह रहा हूँ। क्या ऐड करना चाह रहे हैं, चलिए मानते हैं कि मैं एनएससी के जो 50 स्टॉक्स है उनको ऐड करना चाह रहा हूँ। तो ये डेटा कहाँ से मिलेगा, मैं StockEdge में जाऊँगा, यहाँ पर निफ्टी में जाऊँगा, ठीक है। निफ्टी के अंदर में Nifty 50 में जाऊँगा, Nifty 50 के अंदर में मुझे सारे स्टॉक्स का लिस्ट डाउनलोड करना है, तो कहाँ से मिलेगा, मैं ये डिलीवरी में जाऊंगा और डिलीवरी के अंदर में जो स्टॉक वाइज लिस्ट है वो यहाँ पर मुझे मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ दिख रहा है, इसको आप राइट क्लिक करिए, यस करिए, तो आपको सारे स्टॉक्स यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ।
ओके, ओके कर लेता हूँ तो ये एक्सेल खुल जाएगा। तो यहाँ देखिए सारे स्टॉक्स है। हमने StockEdge में एक फीचर दे रखा है कि सारे एक्सेल के अंदर में राइट साइड में आपको सिंबल के साथ कॉमा मिल जाएगा। Trading View का फॉर्मेट है वो कि अगर आप सिंबल के साथ कॉमा के साथ अगर डेटा को अपलोड करते हैं Trading View में तो वॉच लिस्ट में वो अपने आप ऐड कर देता है। तो लेट्स सी, ये सारे स्टॉक्स को मैं एक बार कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से and let me go to Trading View software. ठीक है, यहाँ हमारा वॉच लिस्ट है, हम यहाँ पर ये देख रहे हैं, इसको प्लस करेंगे और इसको कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देंगे, एंटर। तो इसका मतलब सारे स्टॉक्स जो मैं वॉच लिस्ट में ऐड करना चाह रहा हूँ वो एक बार में यहाँ पर ऐड हो गए। कहीं कहीं आपको दिखेंगे बीच में गैप हो जाता है, जैसे महिंद्रा महिंद्रा में गैप है, बजाज ऑटो में गैप है। क्यों है ये? क्योंकि Trading View ने अभी तक एनएससी के साथ सिंबल सिंक्रोनाइजेशन सही नहीं किया है। देखिए बहुत बड़ी कंपनी है तो हो सकता है कि नहीं उनसे ठीक से हो पा रहा है, तो कोई बात नहीं है, हम इसको ठीक कर देंगे। हम एक बार यहाँ से महिंद्रा को हटा देते हैं, बजाज ऑटो हटा देते हैं और हम मैनुअली ले आते हैं। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा एनएससी के इसको ऐड कर लें और बजाज ऑटो यहाँ पर ऐड कर लें, तो ये सारा स्टॉक्स का लिस्ट मेरे सामने यहाँ पर अवेलेबल हो गया। अब देखिए मैंने स्टॉक्स के लिस्ट तो सारे ऐड कर दिए, लेकिन अब मुझे सपोज सेक्टर वाइज स्टॉक्स को डालना है तो अब कैसे डलेगा? है इसमें तो अब डल नहीं सकता। तो उसको करने का मेरा एक तरीका मैं आपको बताता हूँ। एक बार सारा वापस से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, इसको डिलीट कर दिया। अब यहाँ देखिए आपको दिख रहा होगा StockEdge में हम यहाँ पर सेक्टर भी मेंशन कर रहे हैं, ठीक है। अब आप इसको सॉर्ट करिए basis of sector, so data sort on the basis of sector, okay alright. तो ये सेक्टर वाइज डेटा सॉर्ट हो गया। अब ये सारा जो स्टॉक है इसको आप वापस से कॉपी करिए यहाँ पे, ओके, तो हमने कॉपी कर दिया यहाँ पे, ऑलराइट। अब मुझे क्या करना है, मुझे सेक्टर वाइज सेक्शंस को इंट्रोड्यूस करना है। जैसे ये एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर को मैं कैसे इंट्रोड्यूस करूंगा, यहां पर आके मैं राइट क्लिक करूंगा, ऐड सेक्शन करूंगा और इस सेक्शन को मैं नाम चेंज कर दूंगा एग्रीकल्चर में। ये कैसे हुआ, मैंने यहां से इसको कॉपी किया था, कॉपी, और फिर मैं गया यहाँ मारुति के ऊपर मैं राइट क्लिक किया, ऐड सेक्शन किया, इसको वो किया, डबल क्लिक, एडिट हो जाएगा सेक्शन प्लस, ओके। उसके बाद है बैंक, ये बहुत यूजफुल है। सपोज आपके फैमिली में बहुत सारे अकाउंट्स हैं, ठीक है, और आपने मल्टीपल लोगों के नाम पे शेयर खरीद रखे हैं, तो आप सबके नाम का यहाँ पर अलग-अलग सेक्शन बना सकते हैं ताकि आपको पता रहे कि किसके नाम पे क्या शेयर है और अकॉर्डिंगली आपका डिसीजन मेकिंग थोड़ा रिलेटिवली ईजियर हो जाए। एच डी एफ सी बैंक में जाए तो यहाँ H D F C bank add section, यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ये सेक्शन वाइज आ गया। इसका ब्यूटी क्या है पता है, अगर मैं इसमें चेंज को क्लिक करूंगा तो ये सॉर्ट कर देगा प्लस या माइनस वाइज, ठीक है। हर सेक्शन को वो सॉर्ट कर देता है, ब्यूटीफुल, हर सेक्शन को वो सॉर्ट कर देता है। It is extremely extremely useful feature जो मेरे बहुत काम आता है, आई एम श्योर आपके भी बहुत काम आएगा। तो ये पूरा काम हमको करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए शुरुआत में तो मेहनत करनी पड़ेगी, और <laughs> वैसे मेहनत बिना किए तो फल मिलेगा नहीं, <laughs> पैसा तो बनाना है तो मेहनत तो बहुत करनी पड़ेगी, ठीक है। अब सपोज मुझे ये वॉच लिस्ट को, मैंने ऐसे बहुत सारे वॉच लिस्ट बना लिए, जैसे मैं आपको अपना वॉच लिस्ट का लाइब्रेरी दिखाऊं तो मैंने कितने सारे वॉच लिस्ट यहाँ बना रखे हैं, और सब वॉच लिस्ट का एक मेरा अपना पर्पस है। फीपा, ईगल, इन्वेस्टमेंट थीम, मैक्रो, सबका मेरा पर्पस है। अब इसमें से मुझे कुछ फेवरेट वॉच लिस्ट मार्क करना है, तो ये देखिए मैंने वो वॉच लिस्ट के अराउंड में यहाँ पर फेवरेट मार्क कर रखा है। देखिए कुछ कुछ वॉच लिस्ट देखना मैंने फेवरेट कर रखा है। ये वॉच लिस्ट फेवरेट कहाँ नजर आ रहे हैं, ये ऊपर में देखिए जो सेक्शन है जो Trading View ने इंट्रोड्यूस किया, ये यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो आप डायरेक्टली ये शॉर्टकट से उस पर्टिकुलर वॉच लिस्ट में जा सकते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त यूटिलिटी है, बिकॉज इससे क्या होगा ना, एक ईज हो गया कि बार बार मुझे यहाँ जाके यहाँ जाने की नीड नहीं था, यहीं से ही मैं जाके अपने स्टॉक्स को ट्रैक कर सकता हूँ, खासकर वो स्टॉक्स जिनमें मैं पोजीशन बिल्ड कर रहा हूँ। अच्छा, और एक दो बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर है ट्रेडिंग के अंदर में मैं यूज़ करता हूँ, वो है आप हर स्टॉक के साथ ना कुछ कलर फ्लैग कर सकते हैं। जैसे स्टेट बैंक है, अगर मुझे कलर करना हो तो इतने सारे कलर का ऑप्शन मुझे इसमें मिला है। अब मैं अपने लिए आ, कर सकता हूं कि मेरा सपोज फलाना कलर है जो मेरा पोजीशंस है, आ, ये कलर है कि जो मैं फ्यूचर में देखना चाहता हूँ, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा है, ये कलर है सपोज किसी ने मुझे फ्रेंड ने बोला था तो इसलिए मैंने ये कलर कर दिया। जैसे मैं अपने कलर आपको दिखाता हूँ रेड के अंदर में, रेड के अंदर में वो वो है जो इंडाइसेस है, Nifty, bank Nifty, mid cap और ये सेक्टर इंडाइसेस हैं। तो मेरे लिए ईजी हो जाता है ट्रैक करना। तो आप देखिए मैं सॉर्ट करता हूँ तो यहाँ पर मुझे हर सेक्शन का सॉर्टिंग मिल गया। अब मुझे मेरे लिए ईजी हो जाता है ट्रैक करना कि आ, हर सेक्टर के अंदर में चार्टिकली फादर और सन में अभी क्या हो रहा है, और जो जो सेक्टर के अंदर में स्ट्रेंथ है ऑब्वियसली मैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाहूँगा। अच्छा, मेरा मॉडल तो आप सबको पता ही है, learn to trade video number 31। अगर आपने नहीं देखा लर्न टू ट्रेड तो आई थिंक आपने बहुत कुछ मिस किया लाइफ में। अगर ट्रेडर बनना चाहते हो, लर्न टू ट्रेड से अच्छा सीरीज आपको इंडिया में नहीं मिलेगा, ये मैं चैलेंज करता हूँ बिकॉज बहुत मेहनत की मैंने उस सीरीज बनाने में। तो मेरा मॉडल है रिलेटिव स्ट्रेंथ मॉडल। अब मुझे रिलेटिव स्ट्रेंथ में ये सेक्टर को इवैल्यूएट करना है। मैं क्या करूंगा, इंडिकेटर में जाऊंगा, मेरा इंडिकेटर ऑलरेडी फेवरेट में लगा हुआ है, जो आप सर्च करेंगे कम्युनिटी में तो आपको मिल जाएगा। ये भारत ट्रेडर जो अपने मित्र हैं उनका जो इंडिकेटर है relative strength of a stock, इसको मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ और इसका थोड़ा मैं सेटिंग चेंज कर देता हूँ। ये सेटिंग यहाँ पर मैं पचपन यूज़ करता हूँ, ओके, और मुझे रेफरेंस लेबल नहीं चाहिए और मैं थोड़ा सा लाइट क्लीन बिलीव करता हूँ रखना चीज़ों को, तो मैं मूविंग एवरेज हटा देता हूँ, कंफर्मेशन बबल हटा देता हूँ और लेबल्स को हटा देता हूँ, ओके कर लेता हूँ। तो मतलब ये स्टॉक वीकली चार्ट में पचपन टाइम फ्रेम, एक्चुअली मैं वीकली में पचपन यूज़ करता हूँ, मैं इक्कीस यूज़ करता हूँ, तो इक्कीस टाइम फ्रेम में ये सेक्टर जो है, सेक्टर इंडेक्स जो है वो स्ट्रेंथ में, ठीक है। यही काम मुझे अब डेली में भी करना है, तो मैं इंडिकेटर ऐड किया और उसके अंदर में आइडियली जब आपने एक टेम्पलेट सेव कर लिया ना, तो सब चीज़ें उसी टेम्पलेट के अराउंड हो जाती है, and that's the beauty of trading view. Okay, let's go there. यहाँ पर हम पचपन करेंगे बिकॉज डेली चार्ट है। यहाँ इसको हटा देता हूँ एक बार फिर से, और फिर वापस से जो चीज़ें मुझे नहीं चाहिए उनको मैं हटा लेता हूँ ताकि मेरा नीट एंड क्लीन पूरा नजर आए। तो अभी क्या दिख रहा है आपको कि रियलिटी जो है, हो सकता है कि मीडियम अवधि में स्ट्रांग है बट छोटी अवधि में ये वीक हो गया है। तो मैं इसमें अगर मेरा कोई इन्वेस्टमेंट होगा तो मैं इसमें से एग्जिट करूंगा, और कहाँ डालूंगा, मैं आईटी में डालूंगा, बिकॉज यहाँ पर स्ट्रेंथ दोनों अवधि के अंदर में, मीडिया के अंदर में स्ट्रेंथ है लेकिन उतनी ज़बरदस्त स्ट्रेंथ नहीं है जो आईटी के अंदर में है। बैंक के अंदर में अभी भी वीकनेस है, तो मैं इसमें से निकलने का ही सोचूंगा, मैं इसमें नहीं घुसूंगा। ऑटो के अंदर में स्ट्रेंथ था बट अब वो स्ट्रेंथ धीरे धीरे थकावट में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये हो गया sector analysis करने का तरीका। एक टेम्पलेट जो हमने बना ली है और इस टेम्पलेट को मैं सेव कर लेता हूँ। जो मैंने टेम्पलेट बना ली है उस टेम्पलेट के आधार पे मैं सेक्टर का एनालिसिस करूंगा। अच्छा, मैं इसको कैसे यूज करता हूँ? अब देखिए, ऐसे तो बहुत सारे इंडिकेटर, ये ट्रेंड लाइन है, ये वो है, आई थिंक वो तो आप आ, वो जो मैंने लर्न टू ट्रेड में रिकॉर्ड किया था वो डेफिनेटली वीडियो देखिएगा। This is more of advance discussion जो हम लोग कर रहे हैं। जो इसमें सबसे पावरफुल मेरे को लगता है, जिसके लिए मैं इसको use करता हूँ, वो है कि StockEdge के अंदर में यहाँ से मैं डेटा निकालता हूँ, यहाँ से मैं होमवर्क करके एनालाइज करता हूँ। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि trending स्टॉक, जो कि वो स्टॉक है जहाँ पर आज कुछ एक्टिविटी हो रही है, या volume shocker कि आज इन स्टॉक्स के अंदर में अच्छा खासा वॉल्यूम हुआ है, मतलब इसमें लोगों का इंटरेस्ट है आज। तो मैं ये डेटा को यहाँ से डाउनलोड कर लिया और एक वॉच लिस्ट बना लिया जिसके अंदर में ये जितने भी ट्रेंड volume shockers है उनको मैं पुल कर लिया। ये टिपिकली साढ़े तीन बजे मैं करूं तो ईजी हो जाएगा। या 52 वीक हाई जोन, 52 वीक high stocks जो है कि ये सारे स्टॉक्स है जो 52 वीक हाई कर रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है बिकॉज आज इन्होंने 52 वीक हाई किया है। इसको मैं अगर डाउनलोड कर लूँ इस डेटा को और इसको ओपन करूँ तो ये एक्सेल शीट मेरे को दे रहा है कि ये स्टॉक है जो आज 52 वीक हाई किए हैं। तो इस डेटा को मैं कॉपी किया और यहाँ पर मैं Trading View में जाके एक अपना नया वॉच लिस्ट बना सकता हूँ और इन स्टॉक्स को खाली ट्रैक कर सकता हूँ जो 52 वीक हाई जोन में है। एक बार टेस्ट में ही चलते हैं जो अपन लोगों ने बनाया था और इसको डिलीट कर लेते हैं जो अपने लोगों ने इंपोर्ट किया था निफ्टी के स्टॉक्स को और यहाँ पर वो पेस्ट कर लेते हैं। अब मुझे क्या करना है, मुझे अपने टेम्पलेट में जो 52 वीक high stocks है उनको देखना है और अगर उनके अंदर में अभी भी कंटिन्यूस स्ट्रेंथ है तो चांसेस बहुत हाई है कि यही स्टॉक्स जो है आने वाले कुछ दिनों में स्ट्रेंथ दिखाएंगे। देखिए ध्यान रखिएगा, जब भी आप ट्रेडिंग करते हैं risk reward सबसे इंपॉर्टेंट है, वही होली ग्रेल है। तो जो स्टॉक में risk reward फेवरेबल है उसी में एंट्री करनी है, जिसमें risk reward फेवरेबल नहीं है उसमें अवॉइड करना है, बिकॉज पैसे तो इतने सही हैं और लिमिटेड स्टॉक्स में हम पोजीशन लेंगे। और जिस सेक्टर के अंदर में बाइंग इंटरेस्ट है, अच्छी स्ट्रेंथ है, उस सेक्टर में अगर कोई स्टॉक आ रहा है जिसमें 52 वीक हाई दिख रहा है, वो सेक्टर ऑब्वियसली बहुत अच्छा है, which is overall good for your stock also. तो ये टेम्पलेट मैंने बना रखा अपने लिए। वैसे मैं एक काम करूंगा आपके साथ में, जनरली मैं ये StockEdge जो मेरा क्लब है, जहाँ पर मेरे StockEdge के क्लब मेंबर जुड़े हुए हैं, यहाँ पर मैं उन सब के साथ में शेयर करता हूँ अपनी बातें, अपने वर्किंग, अपने template, StockEdge क्लब मेंबर्स जो कि मेरे लिए बहुत प्रिय हैं, मेरे बहुत करीब हैं। आ, मैं काम करूँगा आपके लिए, क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे हैं, मेरे कुछ ऑलरेडी रिकॉर्डेड प्री फॉर्मेटेड templates हैं जो मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा और आप उसको बस Trading View में क्लिक करके आप इसको टेम्पलेट को अपना Trading View में इंपोर्ट कर सकते हैं। इतना मैं आपके लिए करूंगा ताकि आप Trading View की जर्नी चालू करें। और खाली Trading View नहीं, StockEdge प्लस Trading View, ये जो डायनेमिक कॉम्बिनेशन है, S C T V, S C T V, ये डायनेमिक कॉम्बिनेशन को आप अपने जीवन, जीवन में उतारें। और चाहे आप ट्रेडर हो, इन्वेस्टर हो, जो भी हो, ये कॉम्बिनेशन से आप ज़बरदस्त मार्केट में काम करें। ऑलराइट, तो डिटेल्स आपको इस वीडियो के नीचे लिंक में मिल जाएगा, टेम्पलेट में दे दूंगा। और, और Trading View अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो कर दीजिएगा, बिकॉज प्रीमियम का वैल्यू अभी ऑफर कुछ चला रहे हैं वो लोग, तो प्रीमियम आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा। क्योंकि आप नेक्स्ट लेवल पे जाना चाहेंगे तो फ्री के एक लिमिटेशन है, एक लेवल ऊपर भी अगर आप लेते हैं तो आपको उससे फ़ायदा होगा। Alright, thank you, I hope you like it. ऐसे और नए नए करता रहूँगा। Actually learn to trade record किए काफ़ी दिन हो गए, तो मेरी टीम ने कहा कि सर एक एक वीडियो टॉपिक को वापस से रिकॉर्ड करिए और ये learn2TradePro के अंदर में जाएगा। बाय द वे, अगर आपने Learn2TradePro के वीडियोस नहीं देखे ना, तो आपने एक बहुत से इंपॉर्टेंट मेरा सेगमेंट मिस कर गया। अब आप StockEdge में देख सकते हैं सब कुछ, तो आप यहाँ लर्न में जाएंगे तो यहाँ लर्न में आपको दिखेगा technical options, currency, commodity, learn to trade, learn to trade invest और learn2TradePro। और Learn2TradePro कहाँ गया? uh, मैं इसको चेक करवा लेता हूँ। ये रहा Learn2TradePro, चौदह वीडियो है और आज जो वीडियो जाएगा वो पंद्रहवा वीडियो आपको दिखेगा। ऑलराइट, थैंक यू, ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद।